नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? रिलेशनशिप में अब पहले जैसी फीलिंग नहीं रही है पार्टनर के अंदर। पहले फील करते थे आपके पार्टनर, पर अब आपके जो पार्टनर हैं वो सेम फील नहीं करते हैं। फीमेल पार्टनर है आपकी, मेल पार्टनर है आपके, दोनों के लिए ही वीडियो है, ठीक है। आ, अगर उनकी वो सेम फीलिंग अब नहीं रही है और उनको ऐसा लगता है कि अब उनकी फीलिंग ख़त्म हो चुकी है, तो बेसिकली ये फीलिंग ख़त्म नहीं हुई है, ये आपने कुछ अपनी तरफ से ज़्यादा ही कर दिया है और अब आपने बचाने के लिए, उस रिलेशनशिप को बचाने के लिए भी बहुत ज़्यादा ही एफर्ट्स डाल दिए हैं, जहाँ पर अब इस इंसान को ये महसूस होने लगा है कि अब फीलिंग ही नहीं बची है, ठीक है। इसे ना एक एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करेंगे ताकि आप इस मेन चीज़ को समझ जाएं और उस सेम फीलिंग को, उससे भी ज़्यादा बेहतर फीलिंग को हम आपके पार्टनर के अंदर कैसे जनरेट कर सकें, इस बात को हम समझेंगे, ठीक है। खाना है आपका, कोई फेवरेट खाना है, आपको एकदम पूरी थाली लगा करके खाना दिया गया, ठीक है। आप खा रहे हैं, सामने वाला आपको खाना दिए जा रहा है, आप खाते जा रहे हैं, खाते जा रहे हैं, खाते जा रहे हैं, पूरी थाली खत्म हो गई, दोबारा से आपके लिए थाली लगा दी गई, आप फिर खा रहे हैं। आप कितना खा सकेंगे, आप कितना खाना खा सकेंगे, आपकी कैपेसिटी कितनी है? एक थाली एक बार, दो बार, दूसरी थाली भी उसी बार में, तीसरी थाली फिर से उसी बार में। एक टाइम के बाद आपकी कितनी भी फेवरेट डिश होगी, फेवरेट थाली होगी, फेवरेट से फेवरेट, बेस्ट से बेस्ट, मतलब मैं उस पूरी दुनिया की सबसे बेस्ट डिश भी आपके सामने लाके रख दूं और उस इंसान को बोलूं कि आप तक पहुंचा दे, आप खा पाएंगे? आप बोलेंगे फील ही नहीं आ रहा। बल्कि मैं आपको बोलूं आप कुछ दिनों तक नहीं खा पाएंगे, आपको कुछ दिनों तक अपने फेवरेट खाने के लिए फील नहीं आएगा। बिल्कुल ऐसा ही होता है ये रिलेशनशिप वाले खेल में भी। एक तो वो वाले रिश्ते होते हैं जहां पर एक्चुअली वो नकली नकली खेल रहे थे और वो फीलिंग आई और कब खत्म होगी पता ही नहीं चला। मैं ये उस रिलेशनशिप या उस फीलिंग की बात नहीं कर रही हूँ, मैं एकदम इंटेंस फीलिंग की बात कर रही हूँ जो रियल में दोनों लोगों ने फील की थी, लेकिन एक टाइम के बाद में वो फीलिंग एक तरफ से खत्म हो गई। तो जो दूसरे वाले ने ना बहुत ज्यादा खाना खिला दिया, ओवर ईटिंग करा दी। हम बहुत ज़्यादा भी कर देते हैं कई बार प्यार में, पता है आपको, कई बार ही नहीं, हम मोस्टली टाइम ज़्यादा ही कर रहे होते हैं, हम बहुत ज़्यादा दिखाने की कोशिश कर रहे होते हैं। इससे हो क्या जाता है ना, सामने वाले को ना ऐसे लगने लगता है कि हम तो एकदम ग्रांटेड है, हम तो बस पड़े हुए हैं, थाली पे थाली, थाली पे थाली, थाली पे थाली लेके बैठे हुए हैं और हम ये थाली हटा नहीं सकते वहां से। मतलब उस इंसान को भूख भी नहीं लगेगी और हम थाली लेके पहले पहुंच जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ना ये वाली बात समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। पीछे होना है थाली लेके, पीछे होना है अपने सारे प्यार व्यार को लेके, पीछे होना है अपनी सारी हरकतों को लेकर के।
थाली वाले एग्ज़ाम्पल पर ही सा, सारी चीज़ को लगा करके जरा देखिए। अब वो थाली आपके सामने से हट जाती है, एक हफ़्ते के लिए हट जाती है, आपको याद आएगी उस थाली की? नहीं आएगी ना। ऐसे होता है रिलेशनशिप में भी। जब आप थोड़े टाइम के लिए हटते हो, उनको तंग करना, उनको इरिटेट करना, लेकिन आप रिलेशनशिप केस में कैसा सोचना शुरू करते हो, अरे वो तो मुझे भूल जाएगा, अरे उसका तो मेरे से मन ही भर गया, अरे वो तो मेरे बारे में ऐसे सोचती है। कुछ भी नहीं है ऐसा। थोड़े टाइम तक वो जो ओवर आपने उनको करवाया है ना, उसको एम्प्टी हो जाने दीजिए, उसको निकल जाने दीजिए, क्योंकि आपने जितना प्यार किया है, आपने जितना भर भर करके थाली दी है, पूरी दुनिया में कोई नहीं बैठा इतना परोस करके उन्हें देने के लिए, कोई नहीं देता। आज की डेट में कोई इस लेवल का जाकर के प्यार नहीं करता जैसा आपने किया। उनको इस आपके चले जाने वाली फीलिंग का, आपका वहाँ से थाली ले जाने वाली फीलिंग का, आपका वहाँ से अपने सारे प्यार को वापस समेट करके लेके जाने वाली और चुप हो जाने वाली फीलिंग का एहसास होने दीजिए। एकदम शांत हो जाइए। इस बीच उनका कोई कॉल या मैसेज आ जाए तो एकदम लपक कर के शुरू मत हो जाइए हाँ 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 शुरू हो गए। नहीं नहीं, यहाँ पर ये समझिए कि नहीं, अभी इस इंसान को मुझे एक हाजमोला भी नहीं देनी, मुझे शांत रहना है। सामने वाले को उस पूरी चीज को वापस से याद करने का, वापस से उस वाली फीलिंग को, उस वाले इमोशन को, उस वाले रिलेशन को महसूस करने का पूरा पूरा मौका दें, उसको एम्प्टी हो जाने का मौका दें, उसको आपकी याद आने का ना मौका दें, ठीक है। उसके बाद वो वाली फीलिंग नहीं बल्कि उससे भी बेहतर फीलिंग आपके लिए जनरेट होनी स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन इसके बाद तुरंत आपको वही दोबारा गलत काम नहीं करना है जो कि ज्यादातर लोग करते हैं। वो फिर से भर भर के थाली देना शुरू कर देते हैं, फिर कहते हैं हमारे साथ तो फिर से हो गया। क्यों कर रहे हो आप ऐसा? उस इंसान को वो हैबिट है कि आप देते हो उसे भर भर करके थाली। बैलेंस में रखिए ना, जितना आपको सामने से प्यार मिल रहा है आपने भी प्यार दिया, दोनों हाथ से ताली बजने दीजिए ना। क्यों आपको एक ही हाथ से, एक हाथ से थप्पड़ पड़ता है भाई, एक हाथ से थाली नहीं बजती है। रिलेशनशिप का भी सेम केस है, ताली दोनों हाथ से बजती है, थप्पड़ एक हाथ से पड़ता है, तो थप्पड़ मत मारिए। और वो भी वो थप्पड़ किसी और को नहीं लगता है, जो हम अकेले दे रहे होते हैं ना थाली भर भर के, वो थप्पड़ हमारे ही गाल के ऊपर लगता है और इतना झन्नाटेदार लगता है ना कि कई बार तो हम सालों साल वहाँ से नहीं निकल पाते हैं। तो इतना नहीं करना है, बैलेंस रखना है। पार्टनरशिप है, रिलेशनशिप है, मेरी तरफ से पूरा दिल से प्यार है, प्योर लव है, ट्रू लव है, अनकंडीशनल लव है, पर मुझे ये भी देखना है कि सामने से मुझे क्या मिल रहा है। उसी थाली में से हम भी खाएँ, तुम भी खाओ, हो गया रिलेशनशिप ना। अगर एक थाली मैं आपकी तरफ दे रही हूँ लंच में, तो मैं भी चाहूँगी कि भैया डिनर में आप भी मेरी तरफ एक थाली पास कर दो। इसे बोलते पार्टनरशिप, इसे बोलते रिलेशनशिप। मगर हमने क्या सब कुछ अपने सर पे लेने का ठेका ले रखा है। क्यों? क्योंकि हमें प्यार है, हमें तो प्यार हो गया है। उस पूरी दुनिया में सिर्फ हमें ही प्यार होता है और तो लोगों को प्यार ही नहीं होता है। देखिए जहाँ पे बैलेंस्ड रिलेशनशिप होते हैं वो कितने लॉन्ग टर्म चलते हैं और कितने स्ट्रॉन्ग होते हैं। ठेका मत लेके बैठ जाओ कि ये सिर्फ आप ही को निभाना है।
उनको भी निभाना है और आपको भी निभाना है, ताली बजानी है, चांटा नहीं बजाना है। वाह वाह तो राइम जैसा लग रहा है। <laughs> ठीक है, समझ गए? हाँ हाँ ठीक है, मुझे लगता है अब आप समझ गए। अपना अपना रखिए ख्याल, अपने आप से जो ढेर सारा प्यार था कि आप अट्रैक्ट करें ढेर सारा प्यार। I love you all, tata.